आप देख रहे हैं SMP जार्खन न्यूज हकीकत है तो दिखेगा जाईर से बाते मेला लगनी रहा है बचों का कुछ वैसा कुछ क्रियेटिविटी उतना कुछ दिखनी रहा है हम लोगों जूले नहीं है और जो भी बचों को खिलोना वगेरा जातो होता कि राची के जो प्रसासन की गाइडलाइन है उसमें राची में पूजा करने का पर्मिशन नहीं देना चाहिए था नमस्कार SMP न्यूज जार्खन में आप सभी का स्वागत है खबरों की खबर में क्या है आज खास देखिया SMP न्यूज के सांथ पहला खबर करोना के साय में दुर्गा पूजा सरकार और प्रसासन के द्वारा दिये गए दिशा निर्देसों को लेकर पूजा समीतियों में खासी नराजगी तो वहीं खबरों की खबर में है कैसी होगी इस बार की दुर्गा पूजा और जीला प्रसासन की क्या है तयारी इसी का जाजा लेने SMP न्यूज की टीम देखने निकला तो लगबग सभी चोटे से पंडाल में मा नौ दुर्गा बिरजमान दिखी उसके बाद राची रेलबे एशेसन के पंडाल की भब्यता दिखा लेकिन आपको बताते चले सदर S.D.O. ने वहाँ पर सरकारी आदेश का उलंगन किये जाने का अरोप लगाते हुए पंडाल को धकने का आदेश सुनाया था जो देर साम खोल दिया गया सही सुना आपने टीम आगे कोकर पंडाल का जाईजा लिया पूजा के संदर में पूजा कमिटी की लोगों ने क्या कहा और पूजा पर कैसी रहेगी पुलिसिया ब्यवस्था इस पर CTSP ने क्या कहा हम आगे सुनेंगे इससे पहले आपको हम बता दें SMP News के करजाले में कई लोग फोन पर मुकी सचीव द्वरा दिये गए 15 लोगों के पंडाल में जाने की अनुमती पर सवाल पूछे की पुजा समीती के सदर से जाएंगे या भग बिल्कुल आपने से सुना तो आपको बताते चलें इसमद में भी अश्टपश्ट सुचना स चोटा हो गया और पहले से मनी मादुर्गा की मूर्ती भी बेकार हो गई और खासकर जो कड़िगर काम करते थे उनके लिए इसमद क्या रहा और कैसा है इसमद्रका मुक चार पंडाल का मुक पंडालों से होगत करे हैं हम इस बार भी जो मुख्य पंडाल राची के चार जो अपने आप में भविता रहता है उन पंडालों में और आप तक लाने की कोशिस किया रायव बढ़ते हैं इस रिपोर्ट की तरफ करूना का ऐसा समस्या तो तब से फिंग काम को हम धिमा दियें उसका बात राम न invi में और ऐसा खास काम हुआ नहीं मूर्ति बनके लिया नहीं लॉकड़ाउन गिर गिया थो उसका बात से धीरे-धीरे परिस्तिति आपी लोग उनका सामने में है तो उसी टाप से हमारा काम भ इतने सालों से आप ये मुर्ति बना रहे हैं वह पहले बताई देखिए यहां पर आची में हम करीब करीब लगबक 55 साल हो गया ही यहां पर मेरा दुकान है तो यहां पर हम तब बिहार था आप जारगांट है ठीक है काम हो रहा है 55 सालों से जैसा क्या बता रहे हैं 55 सालों में आपको सबसे ज़्यादा मार कब पड़ा देखिए सबसे बोले तो इसी बार मार जिंदिगी में पहली बार सुने हैं देख रहे हैं भी है और मार भी और इसे ही गिरा सब छोटा-छोटा मुर्ति है सब छोटा पैंडल है छोटा स पुजा का रोनाक नहीं है, कुछ नहीं है, एक दम सुनाथा टाइप का है, हाँ, पुजा हर जागा में ही हो रहा है, सब छोटा रूप से, नाम का बस्ते, स्थान को खाली नहीं रखना चाहिए, इस अधार से सब कोई मुर्ती ले जाके, माख अरादना कर रहा है, जे कुरो क करूना से मुक्ती देमा, सांती देमा, लेकिन एक चीज़ा हम आपर पुछेंगे, कि यहां पर आपके पहले कितने लेबर काम करते थे, आप कितने कर रहे हैं, देखिए, लगभग 17, 18, 19, 20, लास्ट तक हो जाता था था लेवार, तो मगर इस बस चार गो लेवार है, बस च चार डिंग में कुछ जादा लेवार था, तो जहां ऐसे देखे, तो लोगों को घर भेज़ दिये, आप ऐसी चोटा-चोटा मूर्ति कुछ बनाएं, बाकी, जो बनाएं उसी को फिनिसिंग कियें, मतलब ये कोरोना सबको ले डूबा, आप ही कहां भोलेंगे, सबको तो ल बारा पैंडल का बारा मूर्ति कुछो नहीं है, बिसकर्मा भगवान का भी ओई हालत है, सब चोटा-चोटा कुछ मूर्ति लेके भाई लोकों पुजा किया है, सबका डामा डोल है, सब को या करो रहा है, हम भी रो रहे हैं, का करें? चलते-चलते मातारानी से क्या दुआ मांगेंगे? चलते-चलते मातारानी से क्या दूआ मांगेंगे? करोंटा के करणड जो सरकार ने परतिवन लगा रखे हैं, और अन्यपुर्नबहुत सी बाते हैं, हम लोग के पूजा पंडाल के विरोध में उन्हों सरकार दोरा किया जा रहा है इसलिए हम लोगोंने छोटा पंडाल बनाया है सुरक्षा के दृष्ट्री कोन से भारतिये इवक सेंग इस वर क्या कैसी तेयारी किया पुझा करना कहा है सरकार करेगी हमको क्या करना है हम तो अंदर एलावी नहीं है भगतों के लिए आपके द्वरा किया है इनोंने आज तो पंदरा भगत आम यह जो बनाए हैं वो लोकी के लोग डिस्टेंस बर खड़े हो सकते हैं बाकी रोड से दर्चन करें सड़क की भीड़ को आप नहीं रोक सकते हैं क्या लग रहा है इस बार आपको दुझा की लिए सरकार को जारी किया दिया है देखे मा के जो भगत होते हैं छोते बच्चे हैं कुछ तो लोग निकलेंगे आप लाग कीजिए सेनेटाइजेशन का मास्क का सोचल डिस्टेंसिंग का सेनेटाइजन और मास्क के लिए सरकार ने मना कर दिया है आपको वितरी तो नहीं करना है कुछ नहीं करना क्या करेंगे उजाने सरकार का काम है हमने वो बोले मास्क बाटी है के तो भीड बढ़ेगी नहीं और सेनेटाइज भी नहीं करना है सेनेटाइज मुस्पल्टी को बोला गया है नहीं मेरा कहने मतलब कारे सिमीती द्वारा जो भारती हम लोग चलता हुआ पबली को सेनेटाइज नहीं कर पाए अचा कुछ धिलाई दिया गया था सरकार के दौरा भी एक दिन पर ले जी तो आया है उसको लेकर क्या कहेंगे नहीं उसको दिखे ना आया ना पंदरे लोगों का अदिस दिया ना कि पंदरे लोग पंडाल में परविश कर सकते इस पीकर के लिए बोले हैं कि पच्पन पर से वह स्लोक बजा सकते हैं तो दिन वरा तो मंतरों उचारंच सब समय नहीं होता है नहीं होता है इसलिए हम लोग भजन बजाएंगे मा का भजन हम कोई भी फिल्मी काना नहीं बजा रहे हैं और भजन भी हमारे उनकी जो गाइडलाइन है पच्पन उसी में बजेगी ताकि वो सलक तक सुनाई दे बस सरकार के दोरह आप लोग के लिए पास भी कोई दिशा निर्देशा है कि कैसे करना नहीं करना है चिटिया ही है थाना से हम लोग से भरवाया गया है पत्र आपके चेहरे पे इस बार की पुझा खासा नराजगी दिख रहा चुकि इस बार कायोजन काफी छोटा हुआ है इसलिए भक्तों में भी देखा जा रहे है कि वो उल्लास नहीं है भार्तिवेक संग आज पूरे जहारखंड में खास करके बकरी वजार पूजा दुरगा उत दर्सन करने के लिए पदारते हैं लेकिन इस बर्स करोना के चलते है भक्तों में बहुत मिरासा है और खास करके जो सरकार की गाइडलाइन आई है करोना से सम्मधित सारे हमारे सदस से सक्री हैं लेकिन सरकार का ये गाइडलाइन कि आप दर्सन मत कराईए भक्तों को दस करम हमारा दुर्गा पुजा का संपन होता लेकिन सरकार की गाइडलाइन से बहुत निरासा है और खास करके आज जो इनों ने गाइडलाइन में सुधार किया कि स्रीफ 15 भक्त मंदर पंडाल में प्रविश्च कर सकते हैं साथ ही ने लिखा कि आप बाजा बजा सकते हैं लेकि को हम लोग प्रगट कर रहे हैं इससे अच्छा तो होता कि राची के जो प्रशासन की गाइडलाइन है उसमें राची में पूजा करने का परमिशन नहीं देना चाहिए था हम कहींडा हम तो सही पूछिये तो मैं मा को दर्वार में बठा चुके है लगैं हम लोग हमन में बहुत गलानी है कि हम इस तरह पूजा बाकी नहीं कर सकते हैं ये साल में एक बार आता है सर और इतनला बड़ा हमानी है कोई छोटा-बटा पूजा नहीं है ठीक है अगर क्राउड बढ़ता है तो ऐसे में आपका प्रबंधन समीटी कैसे उसके रोकने कोई भी क्राउड पुजा पंडाल के अंदर जो लोग दर्शन करेंगे वहां तेक हमारा दाइतु है बागी सरकार जाने सरकार का काम जाने देखिए इस बार जो दुर्गापुजा हो रही है उसमें दो महतुपुन बिंदू है पहला तो यह कोवीड को लेकर के हम लोगों के स्पेसल स्तरकता बरतनी है और दूसरा विधी वश्था जो कि हर बार दुर्गापुजा में ध्यान रखनी होती है उसका ध्यान रखना है दूनों दृष्टिकों से हम लोगों ने जो तैयारी की है एक तो जो पूरु में डेप्लॉमेंट होता आया है पंडाल के हिसाब से डेप्लॉमेंट हमने किया हुआ है सिसी टीवी कैमरा इंस्टॉल के जारा ड्रोन और अन्य टेक्नोलोजिकल तरिके से भी निगरानी होग और साधे लिबास में भी लोग हमारे रहेंगे जो कि सुरक्षा को तंदूरुस्त करेंगे देखिए इसमें नो इंटरी जो रहेगी उससमें जैसे कि हम लोग एग्जिट पॉन्ट जो हमारे हैं उसके अंत्र का दिया है कि जो पंडाल है उसके अंतर नहीं जाना है और पंडाल को चारो तरफ से घेरने की विवस्था करनी है इसी को ध्यान में रखते हुए बैरिकेडिंग लगाई गए चुकि मैंने पहले ही बताई कि कोरोना जो है इस बार एक महतपूर्ण पहली हुए इस बार के पूजा का उसको लेकर के ये बैरिकेडिंग की जाए जैसा कि कुछ पूजा पढ़ डालो वाले बूल रहे हैं कि वो सेनिटरिजेशन और मास्क वितरन नहीं करेंगे तो ऐसे में क्या आप सरकार के दोरा क्या या पूलिस विवा के दोरा इस बार भी इतने छोटे पंडल में आपने नहीं किया है तो कि इस बार आप संतुष्ट हैं देखिए चुकि गाइड लाइन काफी लेट से आई और करोना हमारी का या काल है तो पंडल से तो पंडरे दिनों में जो बना उससे हम संतुष्ट है लेकिन परसासन के द्वारा जो इसमें बार-बार गाइडलाइन्स का हवाला दिया जा रहा है जिसके करण से परिसानी हो रही है सदर इसडियो द्वारा सुना गया कि एक काला रिंग का परदा डाला गया है तो ये क्यों डाला गया है? चुकि जो परसासन का निर्देश था कि किसी थीम पे पंडाल नहीं बनाना है तो जैसा मुझे उन्होंने बताया कि किसी थीम पे नहीं बनाना है लेकिन इसमें आपने कलाकिर्थी की है तो उसके लिए सपस्टिकरन मांगा गया था तो मैंने इस प्रिष्टिकरन लिखीत रूप में उन्हें उपलब्द करा दिया देखिए हमारा तो यही कहना है कि जिसे आज कुछ चीजें हैं जो चीजें इस पश्ट रूप से समझ में नहीं आ रही हैं आज सुबह जो सारे न्यूज चैनलों में न्यूज पेपरों में जो खबर आ रहे थी कि 15 लोगों को पंडाल के अंदर आने की अनुमती है तो उसमें यह इस पश्ट नहीं किया गया है कि वो 15 लोग सिर्फ समीती के लोग रहेंगे या आम सरधालू रहेंगे और अगर आम सरधालू 15 लोग आ सकते हैं तो फिर उसको सोशल डिस्टेंसिंग का हम ख्याल रहे हैं कि नहीं अगर हम कोई सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को या कोरोना गाइड लाइन्स को अगर हम उलंगहन करते हैं उस पर अगर करवाई होती है तो उसमें हमें कोई इतराज नहीं है लेकिन यह हिस्पस्ट नहीं है कि कौन पंद्रे लोग आएंगे एक शी बताएं मुझूरा जी यहां आपने कैसा कर रखाया अगर क्रावड बढ़ता है चुकि आपके पंद्रे चर्चा चहूर है ऐसे मगर क्रावड बढ़ता है तो उनकी भगतों के सुरक्षा के लिए आपने क्या तैयारिया कर रखे है यहां से दो मार्ग हैं जिससे कि आ अगर आप देखे होंगे कि यहां पर लगभग कम से कम एक हजार आदमी डिस्टेंसिंग के साथ यहां पर खड़े रह सकते हैं और 15-15 लोग करके जा सकते हैं हमने इस तरह से इसको घुमावदार बनाया है जीग जैक सिस्टम से बनाया है कि लोग यहां आएंगे तो वो च इछले बार से ही रिलवे द्वारा या जगह हमें दी गई है और इस वर्स भी यहीं पूजा हो रही आने वाले वर्सों में भी यहीं पर पूजा होगी मुंचुन राय अध्याक चरांची रिलवे स्टेसर जी अध्यच पहली बार हुए यहां का राजुराम जी और यह 54 सा राजुराम को अध्यच चुना गिया यहां पर बिजली बत्ती की बेउस्ता काफी जादा की गए जबकि जिला पर शासन द्वारा लाइट बत्ती जादा लगाने का आधिश नहीं है तो सर यहां पर इसा हम लोग जादा नहीं किये थे वो जो पीपल पेड़े में जो लग अध्या यहां था ब्लोग वो सिर्फ हम लोग बंद करवा दिए वो बोले कि गव्रोब नहीं हर तो लगा ऊँए एकि स्कूल में राइस लगा हुआ बागी जो मंदीर का साथ-सलु उच अलग हुआ है और कहीं हम लोग को इसा लाइट का व्यवस्ता नहीं कि यह जek वह अंदर किसी को जाने नहीं देना है। आप कुछ भी वैसा रहा नहीं और अंसेफ है अगर आप निकल भी रहो तो बहुत अंसेफ है इसलिए निकलना भी सही नहीं है सडके काफी सुनी सुनी लग रही है है ना तु उस पर क्या कहेंगा अपकॉस निकलना नहीं ही अच्छा है घर से क्योंकि कोविट इतना ज़्यादा फैलावा है अगर उससे लोग संक्रपिन्थ हो रहे तो बेटर है कि वो लोग घर पे रहे और पूचा घर से करे या पंडाल से स्रदा मन में होनी चाहिए तो बहुत ज़्यादा बेटर है तो ही खबरों की खबर में है कोतवाली थाना परिशर में बाल मित्र थाना का उधगाटन अजयराची के स्स्पिस रुंद कुमार जहाने किया और क्या कहा स्री जहाने हम आई यह सुनते हैं ऐसे में पुलीज भी मानती है कि बच्चों के लिए भी बाल मित्र होना भी अलशक था जैसा कदम अभी उधाये गए पोस्ट कोर्ना वर्ल्ड में जो है संभवनाएं हैं कि अपराद के जो ग्राफ्स हैं जैसे कि आप कर रहे हैं उस हिसाब से तो नहीं बढ़े हैं लेकिन हम लोग प्लानिंक पर हम लोग बताया गया था आपको कि हम लोग उस पर ह्कुर्णा वर्ल्ड में कर रखते hell कि पोस्ट कोड़ना वर्ल्ड में जब लॉक्डॉन हडाय जागा तो कहिंडे कहीं जो एक आर्थिक संकर्ट की इस्थिती है जो कहीं ने कहीं हमारे जंगेश्टर्स हैं बच्चे के मिस्गाइड हो की गलत रास्ते पे न जब पर हैं उस अंदर में और और जो है कि आपने देखा होगा कि पूर में कल ही मैंन की जो एक उमन हर्टन शुरू किया गया आज भी आ कहीं कुछ काम कर रहा है जो कहीं न कहीं किसी चीज में इंडल्ज है वो अपने अबलब धायर बनाके रखें और गलत रास्ते पी न चले में राजी में बाल मीतर ठाना की आवशकता थी अब मैं यह पर नहीं कहां की बिल्कुर स्टार्ट है पहले से ही थी इसको नए समय के साथ नहीं प्रस्थितियों के साथ नहीं कलेवर्में नहीं तक ब्याने की चाहिए अगर समय में कहीं ने कहीं प्रवितियां रही है हर समय अच्छा प्रयास हुआ है प्रयास आगे चला है ताकि हम इस मुझास्ते पे ख़र हैं फिर से एक नियाप जो एक सिथिलता आ गई थी एक अकर्मनेंते आ गई थी या कहीं न कहीं जो हम लोग प्रयाटि चेंज होती रहती है यह प्रयाटि पिछे छूट गया था तो हम अच्छे प्रभित्रियों के साथ एक अच्छे पूलिसिंग अस्ट्रक्चर के साथ आगे बढ़ने की चेश्टा मात रहे हम यह नहीं कर सकते कि बिल्कुल नया है तो अपना ख्याद रखें क्योंकि आपसे हैं हम लेटेस्ट अपडेट के रिए चाइनल को सब्सक्राइब से और लाइक करना ना भोले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे धन्यवाद जैहिं